गीता अच्थारा के श्लोप नंबर बासट में भगवान स्वयम कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांती वशास्वत इस्थान अर्थात सतलोग को प्राप्थ होगा वो परमेश्वर कौन है कहा है कैसा है जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्व दर्शी संत राम पाल जी महराज के अमरित वचान करी शांतется जानने जान्न के अमर मुवचा साकट चारों बेंद हैं, ये साकट ज्वादस पंथ, ये बारा पंथ भी साकट है, कौन से जैसे कबीर सागर में आपने देखा बारा पंथ, एक वो नारा नदास का वो चूडा मनी जी का पंथ, जागू पंथ, ये बारा पंथ है, ये इनकंप्लीट नौलिज है, ये भी साकट है, यानि पूर्ण मोक्स नहीं है, और ना दुसरे की मान में अपनी बाज़ पार्डिक रहते हैं, जो उन्होंने लोक वेद ग्रहन कर रख्या है, पर्थम तो दस नाम हैं, ये सन्यासी बगवान हैं, और दारू बकरे खात हैं, बने फ्रेकत, ये भी साकट हैं, सराब नहीं है, छोड़ देनी, मास्क इनके टाल, जिनों के वहरों मांगए हैं, वहरों कर तो डाज़ें, बकरारे को बोलते लें, उत्यजाने वाला तो डागा चलाज़ा, वह पाच्छा पकाओं और खाओं, गुटी लाओं, ऐसे करम पन्त हैं, जो टुकडे पानी चाहें, जिन ये पन्त लाई या वे तो अगम अगा अथा है, गुरू गलतियों होता है, नामिक जेहे पन्त, फिट दन नेती संत की जो साकट सिस्करंथ, अब गुरू गलत न्यू होगे, जैसे नामिक साहिब ने कितना पुईतर एक अलग से बगवान की वीधी का मारग सलाय था, अब इसमें आगए से लगए, ये क्या करन लगें, सराब की इन का टारणा, मास की इन का कोई बादा नहीं रही। और सभी सिख बना दिये तो को सराब पियो भी सिख माज खावो भी सिख अरे सिख का काम सराब माज तुमा को पीना होता है जो इन वस्तों के निकट भी नी जा वो सिख है तो यहां क्या बताते हैं गुरू गलतियों होते है अब नानक जी के पंथ में जो ऐसी बुराईया पड़ गी गर कर गी तो उस महापुरूस को भी इस बात की लानत लगती है कि ऐसे महापुरूस के पंथ में ऐसी गर पड़ गए बुराईया आगी क्यों आगी क्योंकि साक्ट से बना शिक बन गए क्योंकि जो सराब पी हैं वो भी शक, मास खाओ वो भी शक और सारे शक कुआ हैं नहीं, ये दार्मिक वक्ची नहीं होते हैं जो मास सराब तुमाख कुआ परियोक रहें चैक कोई भी करता हिंदू करते हैं, मुस्लमान सिक करते हैं पंड़ साकट कौन विदी इसका नरना दे वो तेरा मी जीमत पर है तो कंठी मतले पंड़ साकट कौन विदी इसका नरना दे सुत्त संचाखात है जिनके मौन डेक है गाल बजाए क्या हुआ तुलसी टाल जरोर गुले भगती भगवंत की ये पत्थर तैसर फोड़े दौदस तलक बनाए कर ये नाचें गरगर बार कनकजने उकाइडिया वे सत्रे दास्तमार निंदा नहीं निराठे है सत्गुर साहीदार वक्न हमारा मानियो ये चारों वेद विचार इन त्यारों वेदों को पुनर विचार करो हमारी बात पर विचार करो हमारी बात को मानो हम क्या करे हैं हम निंदा नहीं करे हैं गृबदा साहिब जी करे हैं तुम इन वेदों को पुनर विचार करो फिर देखो तुम गल्ट ग्यान ग्रहन किये हुए राज़ द्वारे जाए कर ये बासें गुरुड़ प्रेत साहिब का सुम्र नहीं ये छुटेंगे किसेत पारायन करते फिरें ये गर-गर गर-गर बार-गवार और जीव मुक्ती क्यों होएंगे आप नहीं दीधार कत्नी के सूरे घैने ये कत्षें अटंबर ग्याने अर्जम के दुआ रह जावेंगे ये सब्द हमारा माने अब ये वक्ता तो कहते हैं बिना गिन्ती के सूर वीर बड़े परसिद वक्ता कत्नी के सूरे घैने ये कत्षें अटंबर ग्यान और कहते हैं ये काल के दूआ यम के लोग मजावेंगे तुम बतन हमारा मान कत्नी के सूरे घेने ये कत्ने अटम्बर ग्यान नाही परक्परेम की सो कत्नी पाहन जान कत्नी के सूरे घेने ये गरमे कहते ग्यान और बाहर जवाब आवे नहीं फिर लीद करें मैदान सर्वानन्द नाम का एक बहुत बड़ा विद्वान पाक रहा था उसकी माता ब्रामा था उसकी माताजी सारदारानी थी वो बहुत नेका आत्मा थी लेकन किसी प्रहर्वत के करम वस वो बहुत प्रेसान थी सारेरी कष्ट था मान सिक प्रेसा नहीं रहती थी तो प्रमेश्वर कबीर जी के सरन में जाते ही उसका सब कष्ट निवारन हो गया था और उसे पहले उसने सब विद्वानों से सब जन्तर मंतर करने वाले सबी पंड़तों से अपना ट्रीटमेंट करवा लिया दवाई भी ले ली थी सब ने ये कह जिया था कि तेरे प्रहरब्द का करम है सारदातन भोगना ही पड़ेगा स्री राम ने भोगा क्योंकि नारद ने सराप दिया था स्री विष्णियु जी को राम चंदर रूप मा पर गट हूए एक जीवन पूरा दुख पाई सुरी राम ने बाली को मारा था सुगरिव के भाई को उसका बदला भी स्री करिसंट बन कर दिया वो सुगरिव बाली तो बना सिकारी इस लिकर्सन जी के पैर में विसाग्ट तीर मार के उसका उनका बदला लिया तो इसलिए प्रहरुद में किया हुआ करम तो भोगना ही पड़ेगा तो प्रमेश्वर कबीर जी की करपा से उनके आशिरवाद मातर से उसका सारा रोग कट गया फिर उसने नाम लिया बग्ती प्राहर्म की फिर अपने पूतर की उसके पूतर को क्या विमान हो गया कि मैंने पूरे सभी विद्वानों को ब्रहमनों को प्राजित कर दिया शास्तरार्त में और उसने सोचा कि मैं अपना नाम सर्वजीत रखवा हूँ अपनी माता से तो सर्वानंद ने अपनी माता सारदाजी से कहा कि मा मेरा नाम सर्वजीत रख़दो मा ने कहा बेटा सर्वानंद कुछा बुरा नाम है ये बहुत अच्छा नाम है पराजित कर दिया और मैं चाता हूं कि मेरे नाम से विजित हो जावाई कि यह हभँ सर्वाजीट जिसने सब विद्वानों को पराजित कर दिया उसके माँ बोली वाई एक विद्वान को और पराजित कर देись फिर अपने फुत्र का नाम सर्वाजीत रख दूंगी यदि उस विद्वान को प्राजीत नहीं करेगा तो तिरी मा तिरा नाम प्राजीत नहीं रख़ए अब वो कहने लगा मा बताओ कौन है विद्वान कि कबीर परमेश्वर वो कहने लगा कौन कबीर वो कबीर वो जुलाहा कबीर अब हाँ बेटा वो बगवान कभी रुबोल को केंड गया माता हूँ तो अनपड़ है सिक्सी तो वो क्या जाने बेज सास्त्रों के बारे में अभी गया रभी आया अब शर्वानंद प्रमात्मा के पास पहुँचा उस जुलहा कलोनी में शर्वानंद गया वो क्या करता था एक बैल के उपर गजे की तरह बोरा रखे है ठेला रखे है और उसमें ग्यारों वेद अठारा पुराण उपनेश्त बागवत और गीतार सारे रख्या करता कि कोई सास्तराथ बात करें उसी से में काड़के दिखा जाएक देख ये लिखा इस प्रष्ट पे उसको कंठस की याद थे वेद में ऐसा लिखा वो साथ रखता था वो पहुँचा वहां पर कहा अब सोरट में बताऊँगा क्योंकि इस से में थोड़ा रह गया अब सर्वारनंद कभीर जी की जहुपणी पर पहुँच गया एक कमाली नाम की लड़की जो मुर्दा जीवित की थी सेग तकी की लड़की थी कबर में दबारा रही थी वो जीवित की थी तो परमात्मा के साथ रपनी बेटी रूप में रही थी वो परमात्मा कबीर जी के साथ वो लड़की आगे मिली उस लड़की से कहा के बेटी तू पानी जा लड़की अंदर से पानी बरके लाई एक लोटा और कहा मेरे इस पातर मर डाल दे सर्वानंद के पास एक लोटा था और वो लबा लब बरवा लिया कफी उपर तक उसमें एक बूंद पाईनी पड़े वो भी बाहर दावे और खा बेटी इस लोटे का पानी गिरना नहीं चाहिए और कबीर जी को दे दे जो इसका उतर दे मुझे बता रहा तो वो कमाली धीरे धीरे उस लोटे को भरेवे पानी को लेकर गई कहने गी पिता जी ये लो सर्वानंद वो बाहर पंड़ जी खड़ा न उसने ये कहा के मेरा उतर लाना परमात्मा कबीर जी ने एक बड़ी सुई लोहे की उठा थी मोटी सुई लंबी होती थी वह पंचे इंस की वह उठा कैए उस लोटे में गेर दी और वह सुई लोटे के तली में जाकर बैठगी और पानी बाहर निकल गया जितनी कैपेस्टी थी सुई की वह लड़की को कहा जा बेटी दे हा सरवानँदा ने दे जिया उसका उतर अब पंचे ने पूछा कि क्या उतर दिया मेरा कबीर जी ने लड़की ने कहा पिता जी ने इसके अंदर एक सूली डाली है कोझे उतर नहीं दिया कहागि यह इसका इतर ही है फिर वो अंदर आकर कहने लगा कि कभी जी आपने मेरे परसन का क्या उतर दिया परमिश्वर ने कहा परसन बताओ पंडर जी अब सरवानद अजय कहा कि मैंने सभी विदवानों को प्राजीद कर लिया सास्टरार्थ में और मैंने अपनी माता सारदा जी से अपना नाम सरवजीत रखवाना था उन्होंने सरत रख़ी कि मैं आपको सास्तरार्थ में प्राजित करके आपसे लिखित रूप में लेकर जाओंगा तो वो मेरा नाम चेंज करेंगी नहीं तो नहीं करेंगी तो मैं आपसे सास कराज कर गया हूँ और मेरा ये परसंद था कि ये लोटा मैं जान से ऐसे प्रीपुरून हो जैसे ये लोटा कती लबा लब बर्यापा जल का इसमें और जल डाला जाएगा वो भार जाएगा इसमें समाएगा दे यानि मैं इतना ग्यान युक्त हूँ मेरे साथ सर्चा करना भी तरह गरत होगा तिरी बात का असर बेरा नहीं होगा परमात्मा बोले मेरा उत्र सुन ले मेरा ग्यान ऐसा ग्यान है जैसे मैंने ये सुई डाली तरह लोटे में या सुई तेरे लोटे के तली मजा का बैठ भी तरह पाणी बाहर निकल गया मेरा वो ग्यान है तेरे हर्द्य मजा का बैठ जागा तेरा ये थोता पाणी सारा बाहर निकल जागा और ग्यान सब ग्यान डी कभीर ग्यान सब ग्यान जैसे गोड़ा तोब का यू करता चला है मैदा सरवानंद कहने लगा अच्छा तो करो परशन परमात्मा ने कहा कौन बर्मा का पिता है कौन विश्णों की मा और संकर का दादा कौन है सरवानंद दे बता अब क्या बताते हैं कत्षनी के सूरे गहने ये कहते अटमबर ग्यान और बाहर जवाब आवे नहीं फिर लीद करें मैदान अब लीद कर गया हो सर्वान चोड़ा वाण डे था वहां लीद कर गया मैदान और गदान गड़ें गोड़ें बजाजे ना उनका कम्पीटिशन में और हो बाना करके लीद कर लागे जागरा आगे ना चाला सुए फर्वानंद यानि ये सारे विद्वान्यों लीद कर गए मालक के पर्मात्मा से नहीं ठकराओं से इतने अंडी पाके अंडे से जो बराबर में चाल सपीड खेसी तो कर गया लीद हैं नो कर अबर माविश्वा सर्वेश्वर महेस्वर का कोई पता नहीं कोई माता नहीं ये सर्वान्यों ने कहा देवी बागुट निकाल तीसरा सकंद उसमा पर डावसमें के पाया मानना फिर भी नहीं क्योंकि सारे जर्द संस्कर्द में थे संस्कर्द पढ़का औरोक में लागए वान टा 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 बहुंग जो तो बोलता रहा जो वहां दर्षक थे वह जुनाहे थे सारे एसिकसित सरवानद बोला पौरी सुन्सक्रत सुन्सक्रत बोलता गाव बोलता गावकार करा क्योंक बता जिया और जिटने सुरोता थी वोगी 12 जिस ग्यान से सने पड़े थे इसके कोई माता पिता नी तो सभी ने उस्वसकरत के अधीर बोलने मातर से सर्वानन्द को द्विज़ई कर दिया और ताड़ी बजाए जी पर मातमा बोले वह ठीक है मा आरे गया तो जीत गया विद्वान लिखवा लेके लिखवा होगा अब वो लिखवा के ले गया कि सर्वानन्द जीत गया कभीर साथ आरे गया कभीर साथ की अंगुठा करवा लिया अपनी मा को जा के सुनाने लगया कि ले माता जी उसने जाते हरमान ली मेरे का मा बोली बेटा सुना पढ़के पढ़के सुनान लागया सास्तराब मैं सर्वानन दार गया कभीर साथ जीत गया उसकी माँ बोली रहे तू नहीं गता मैं जीत काया तुझा हारी काय रहा है ओहो माताजी गल्ट लिखा गया फिर गया दुबारा फिर लिखिलाए आके फिर सुनाया फिर यही लिखा पाया लिकھ वाय था ये कभीर जी आ ड़े इस सर्वाणन जीत गया मा के पात साव Azто उल्टा लिक्षा पाूया के कभीर साव जीत गयो और सर्वाणन द आ रिगा सताय तो यह ती वो प्हेर टीसरी बार फैर गया परमातमा से का आज मेरे से गलती से लिक्षा गया यहां लिख्वों बिल्कुल सई मा के सामने पर डो होते हैं यह उल्टे पाऊँ है के बिजली पड़ा है तो गर मैं जब परवेश करने लगा तब तक यो का यो लिखा हुआ उन्यों ऐसे उस अक्सरों के अपर उसकी आख रुख गी नहीं देखता देखता रंदर को चलता चलता मा के पास निकटाया करने लगा मा पढ़के सुनाओं न्यों कर इतने में अक्सर चैंज होगे ऐसा लिखा गा कभीर साब जाई हुए सरवानन राजीत हुआ मूँ खुला गा खुला रहे गा जब अक्सर चैंज होए उसके सामने कलिजा लगे अविदवान बन रहाता उसकी माँ बोली रहे, बोलता है कि उथए शना के लिखे तो बैठी गा कलिजा पकण के उसकी माँ बोली नाला एक बगवान आरे, भवह पकण लिजा कितरा कल्याद हो बेटा मैं तर रोया करती है अपने गुरुजी का गए है वगवन इसकी बुदी ब्रेश्टोरी यो अक्सर ग्यान कर पाक है अंदा में अंदा ही यो मुख्या बना फरह है अंदे के अंदा में शेठ यूपन रहा है परदान अर बिरान में अटी होगी तेरी अब संसकर्त में उसने पढ़ा वो सच्चा था तीसरे सगंद में अग्पन मा भी शुनो महिश का जनम मरती होता ही ये नासवान है लेकिन अब इमान बस नहीं मानने था तब उसकी मा के पास ने वला मा मनसरम आवे है आप ले चलो मैं नाम लिएँगा अगरा पीछा विद्वान ने कभीर जी से उपदेश ले लिया तो सारे ब्राह्मन सर्वानंद के गरो दी होगे वनकली अब सर्वानंद की बात में कोई नहीं माने बिरमा विश्नो महिश अबिनासी नहीं है उसका डड़े माने पत्थर माने अज़िदा दानक का चेला हो गया इसने जाय सा चड़वा वेटा फिर देखांगे आंड़ जेव तैवी नकलिया नहीं दे तो वह समय अब आगया इन नकलियों को सीधा करने का बोलो सत्गुर्देव कीजए परमपिता प्रमात्मा पूर्ण ब्रम सर्वै सिर्ष्टी रचनहार को लुमालिक ये वो प्रमात्मा है जो बनारस में भारत्वर्ष की पवित्र भूमी कासी सहर के अंदर सन तेरा सो अठाण में सम्विकर्मी सम्वच चौदा सो पच्पन जेश्ट सुधी पूर्ण मासी को एक लहर तारा नामक तलाब में एक कमल के फूल के उपर नवजाच्छी सुरूप धारन करके वो परमात्मा विराजमान हुए वो परमात्मा सत लोग से चल कर आए अपने निज़ सत्वान से अपने पुर्वे वचन और अनुसार एक नीरू निमा नामके जुलाहा पती पत्मी परमात्मा को अपने घर ले गए उनके कोई संतान नहीं थी उस जुलाहा घर में जुलाहा वरन में लिलावत वहाँ कारिये करने से वो परमात्मा जुलाहा कबीर नाम से परसिद हुए फिर वो परमात्मा एक विशेश कवी नाम से भी कवी उपमा से भी सुसोबित हुए और वो परमात्मा स्वर्म परमात्मा भी है उस परमेश्वर ने हमें यहां आकर किया जान दिया उनका इस लोक में आने का उधिस्थ से क्या था उनका उधिस्थ से था कि वो हमें अपने निज़ घर के बारे में जहां से हम आए हैं वो जानकारी दे हैं और उस जानकारी के बिना हम इस काल के अग्यान के आधार से हम अपना यही दीवन समझ सके हैं कि जनम हुआ फिर अपना जैसा प्रेतनवत बड़े हुए संसकार वस्थ संतान हुई साजी हुई इनको परविश इनकी परविश कर दी फिर दा साजी कर दी हमारी मर्चू हो जाए हमने इतना ही प्रोसीजर इस मनुस जीवन का सोच रख्या था अब जब प्रमात्मा की रोस्नी में तत्वग्यान के परकास में हमने देखा कि ये जो कुछ हो रही है तो हमारी मज़गूरी है हमारे पिछले कोई ऐसे संसकार उड़जे हुए हैं जिसके हमने ये सब करिया करनी आवस्थ हैं लेकिन जो कारिये हमने करना चाहिए था वनुस जीवन से उसका तो हमें ज्यान भी नहीं वो प्रमात्मा ये ज्यान देने आये थे अब कई भगत कहते हैं अन्दान विक्ती कहते हैं जिजी कबीर जी बगवान थे और तो आप लोग इक इस ब्रमान को काल की जेल बताते हो और यहां सब करमों के बंधन से ही आकर यहां बंधे हुए हैं इस काल की जेल में करम बंधन से तो कबीर प्रमात्मा ये धी भगवान है तो उनको यहां आने की क्या हो सकता थी इस से सिद्ध है कि वो भी कोई करम के मार से ही यहां आए हैं वो भी बंधन में बंधे पुन्यात्माओं ये अनाड़ी सोच होती है अध्यात्मिक ज्यान से अप्रीचित विक्ति के अंदर ऐसे संकारूपी खर्पत्वार का उपत जाना कोई बड़ी बात नहीं एक तुटकला है छोटा सा एक जेल के अंदर एक कैदी वहां कैदीयों के ड्रेस ऐसी होती थी शर्पए टोपी और पजामा और पुर्टा तो एक दिन बारत के परदान मंत्री जी पंडी जवारला नेरू जी ने किसी जेल का निर्क्षन करना था और कैदीयों को स्टेंटू कर जिया कि वाज भाई पर दान मंत्री आ रहे हैं पंडी जवारला नेरू जी और सब को कहा भी अपना ठीट ठाकर यह हो सकता है नेर कर दें तो फिसे की कैद को भी माफ कर सकते हो हैं तो सब की उत्रुकता थी वही मैं पंडी जवारला नेरू जी आओंगे देखांगे इसको तो वो पंडी जवारला नेरू जी जेल में पर वेश हुए उनके साथ बोड़ी गार्ड पान चार शपाई सैनिक साथ थे और उनकी ड्रेस भी ऐसी थी जैसी कैदियों की थी शर्पेटो पी कुड़ता पजामा एक कैदी बोला वाई कुण सा है जवारला नेरू नो बला वू आन लाग रहा बला अच्छा बला कदे कदे आम भी जवारला नेरू बन काय थे आना है आन दे बाई ने ओजागा थोड़े दिन में ठीक यो भी अब उननों सोचा ये भी पकड़ के लाए है इस पुलिसाने रिसनाड़ा मारे दुरबंद करेंगे जो बला कदे कदे आम भी ने आए थे जो अल्ला नेरू बन काय अपराड़ा है पास बेरा पटा के वो नी बना इनसान के लिया यो भी सी दा हो जागा तो पुन्यातमाओं उनकी इतनी ही सोच थी कि इस कैद में कैदी ही आते हैं और पुलिस वाले ऐसे पकड़कर लाते हैं या छोड़ जाते हैं लेकिन वो राजा थे वो किसी अपराद के कारण उस जेल में नहीं गए थे ऐसे ही ये परमेश्वर कबीर जी हमें राहत देने के लिए इस काल की जेल में ऐसे ही आते हैं हमारे जैसे ही लगते हैं लेकिन ये होते हैं परमेश्वर ये हमें क्या बताते हैं आकर के परमात्मा बाई उर बात तेरे काम ना आवे तु संतो सरन लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे उर बात तेरे काम ना आवे तु संतो सरन लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे बाई उठ सवे रहे हुका वर लिया के जाग नर भागरे राम बजाना सुकर्म की ना ये फुटे तेरे बागरे फुटे तेरे बागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सरन लागरे के सोव गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे इस तनसरायम जीव मुसाफर करता रहे दमागरे तनसरायम जीव मुसाफर करता रहे दमागरे रात बसेरा कर ले देरा चले सवेरा चागरे चले सवेरा त्याग रे उर बात तिर काम न आवे संतों सरण लाग रे के सोवग फलत मैं बंदे जाग जाग नर जाग रे उमदा चो लावेन अनमोला ये लगें दाग पे दाग रे उमदा चो लावेन अनमोला लगें दाग पे दाग रे दो दिन की गुजिरान जिगत में जड़े दराणी आगरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सरने लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे बाई कुब्द काचली चडरी चत पै तु हो रया मनुस्त नागरे सुजै नहीं सजन सुख सागर बन्याप्रेम बेरागरे उर बात तिरे काम ना आवे संतों सरने लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे बाई अर सुम्रे सोहन से कहावे यो काम निक्रोदी कागरे बहुरा ना बर्मे विसके बन्यागरे चल बेगंपूर बागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सरने लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे सब्द सैन सत्गुरु की पिछाएनी यो पाया अटल सुहागरे सब्द सैन सत्गुरु की पिछाएनी पाया अटल सुहागरे नता नंद महभूब गुमनी परगटे पूरन बागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सरने लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे अब क्या बताते हैं? ये प्रमात्मा कबीर जी का सब्द है लेकिन नितानंजी ने उसी क्याधार से इसको आगे अपने हिसाब से बना करके सुनाया गया हमने प्रमात्मा की महिमा को परखना है समझना है नितानंजी माराज ये वैशनों प्रमपरा से संबंदित गुमानी दास्वंत के स्यस्थे इन मापुरसों ने अपनी साधना को जो वैशनों लोक की साधना करते थे उसी को बेगम पुरमान कर किया बेगम जहां कोई गम ना हो जहां कोई दुख ना हो तो इनको इतना ही ग्यान था प्रमात्माओं हमने केवल जिसका समझा उर्जपरद नहीं हो रहा है कि नितानंजी भी ऐसी हिवानी बोलते थे क्योंकि कभीर प्रमेश्वर की वानी जो है दरिया है उस प्रमात्माओं की वानी से ही अन्य पंथों ने भी अपनी अपनी दुकाने चला रखी है तो उस दरिया से जल भरकर सब ले आते हैं और अगे अपना उसको भी गंगा जल ही बोलते हैं लेकिन वो सीमित मात्रा का होता है प्रमेश्वर ने एक पता है कि इस तन सरा में कहते हैं मामले जाग एक तो जागना है जैसे किसी न उठा जिया उठले वाई सुवेरा हो गया यह दिन रात जो बनते हैं और उठ या उठते उपके का निवाग लिया ठा के चलम हमना देख्या ही है हमारे रिष्टेदार और जैसे दरवाले उठा पिया करते हैं सुथ्चा उठते हैं और ठा के चलम और वहाँ पहुंस्टे जहां पर आग सुरक्षी तरक राठी होती है और पी का उठा एक दो कठा है फिर लगते हैं अपने काम पर ना किसे अतरी नाम राम करनी ना नमस्ते मतलब मार ऐसी सचीची देखी इस दासने अब वो देखता हूँ तो यह प्रमात्मा कित पैदा हो गे थे हे बगवन हम एक बार सच्छन करने चलेगे पलवल का नहीं पलवल में हमारा एक सेवक है जो कमीशनल से रिटार होए हैं बगत गुलाब सेंग दी उन्होंने वहाँ सच्छन करवाए अपने बाई के यहां हम सुबह सेर सपटे गुमने के लिए जाते तो रास्ते में जितने भी विक्ती मिल दे वह नो करते राम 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 यानि कोई भी मिलता गुमने फरने वाला बुड़ा मिला थे जवान थे बालक राम राम भाई राम राम जी रत्रा गजवयो और हम कित थे रोत तक जलम है राम राम ते दूर नहों का अरदन नमस्ते और ठीक से नमस्ते नमस का अरथ होता है नहों करना नमन करना नीचे को गरदन करना नहों करते नमस्ते ठीक है राम राम तो बहुत वारी का आगरते है तो अब उस अठीखी से निकल कर अब कहां हम पहुँचे तो वहां क्या कर उसके विसे मैं बताया है परमेश्वर कभीर जीन है कि उट सब्वेर है वो कावर लिया फिर केजा गैनर वागरे उठ दे फिर पाप सुरू कर दिये कोई राम बजाना कोई सुक्रम की ना ये फुटे तेरे भागरे इस तन सराय में जीव मसाफिर करता रहे जमागरे इस तन रुपी सराय के अंदर ये जीव मसाफिर है ये कुस दिनों का मेमान इसमें आकर रुका हुआ है इसने जितना इसका किराया दे रखा तब तक ये कमरा इसके पास रहेगा जब वो किराया पूरा हो जाएगा तो तुरंट उसको छिन लिया जाएगा बाहर कर दिया जाएगा ये प्राणी इस सरीर रुपी सराय से धर्म साला से इस होटल से इस होटल में किसली आए थे दूर देश में इसलिए जाते हैं कि कुछ पैसे ले जाते हैं वो द्धन ले जाते हैं उससे आगे बिजनस करके द्धन पर जी करके फिर वापिस लोटा दे तो यह स्वांस रूपी पूजी हमें इस संसरी रूपी सराय मिली है स्वांस रूपी पुंजी है मनुस श्रीर है इस स्वांस रूपी पुंजी से यानि मनुस जीवन से हमने सुब करम करके ये सौदा करना था बिजनिस करना था और दुगना तिगना चोगना बनाना था हम सत वक्ती ना करके अपने उस जैसे एक रेस्टोरेंट में गया कोई विक्तीज एक लाख रुपया ले गया बिजनिस करने के लिए और बिजनिस किया नहीं विपार किया नहीं उसी मेंसे खा रहा है उसी मेंसे गुटी ला रहा है उसी मेंसे किराया दे रहा है और दूसरा वहां गया है उस लाख रुपे में से कराय भी दे रहा है और साथ वह बिजनिस भी कर रहा है उसने तो दुगने तगने चोगने करके पुझी लेकर वापस आ गया और जो बिजनिस नहीं कर रहा है उसने वो पुंजी खत्म कर दी जो धन लेकर गया था मूर धन तो वो भी वापस आ गया क्योंगी पैसा रहा नहीं दूसरा कमाई करके वापस आ गया तो ऐसे परमात्मा हमें याद जलाते हैं कि तुम यहां इस तन सराय में जीव मुसाफर और तुम अपनी अपनी सोच में अठकर अड़ाए बैठे हो करता रहे दमाग रहे करना था वो काम कर नहीं रहे एक भगत ने बताया कि मेरे मामा जी की तीन लड़कियों भी साधी थी पांस लड़कियां थी उसके और मेरे मामी बहात नोच का आवे थी रो तक के स्टेशन उस पर बस्टेंट पर खड़ी थी अब जिसके तीन लड़कियां गाद्या हो और दिन थोड़े रह रहे तो उसके जमाग की सुई तह मेरे खाल में एक सुअस्टी की सबीट तह चलती है ऐसे करूंगी ऐसे करूंगी वो इन लाना से सोरी का फलाना चीज़े लाना है ऐसा करना है अनू करना है फलाना करना तो वह खड़ी खड़ी ऐसे अपना जमाग गुमारी थी दूसरी एक गाड़ी से उतरी दूसरी गाड़ी में बैठने का इंसदार कर रही थी और पिछे से एक गाड़ी वा एक बस आई उसने कंड़क्टर था को जा ड्राइवर ने अप्रोक्सीमेशन सी वा बेक करन लाए गया वा बस टेडी ओक है और उस बेन की ठाटी माला गिर्वा खड़ी सामने और बस आणजागरी उसने ये नहीं पता है अब बस तरी जान ले वा गिर्वा सोच री पता नहीं के गूम री पता नहीं कहां तो पी थे पिलर होता पिलर होता पिलर और बस के बीच बहा को अप पिछखी जी आज गंटे तरफ को वही मर गी अब यहां बताते हैं परमात्मा और बात रेकामन आवत उसन तो सरन लाग रे और केस हुआ गफलत वा बंदे जाग जाग मर जाग रे इस तन सरा मैं जीव मसाफर यू करता रहे दमाग रे रात बसे रा कर ले डेरा तू चले सवेरा जाग रे अब यह जीवन आपका एक रात्री है और जिस दन यह रात्री पूरी हो जागी सवेरा होगा तिरा तो यहां से तुझे खाली करना पड़ेगा यह सराय खाली करनी पड़ेगी और ले जाएंगे यह हमके दूद पकड़ गए पिर क्या बताते हैं उम्दा चॉला बिना अनमोला यह लगें दाग पैदाग रे यह दो दिन की गुजरान जगत में तो यह जड़ें विरानी आग रे अपने अत्मों यह बात विचार करन की हैं अमारे साथ काल ने इतना जबरदस दोखा कर रख्यार इतना प्रेसर बना रख्या हमारे उपर जी उपर इसको अधीक सोच्टन का समय भी नहीं देता है यह समय आपको यहां आकर प्रभू करपा से ही मिला है थोड़ा सा इससर विचार कर सको सत्संग सुणने के बाद कुस ओमंग सी उठा है आत्मा तर्फ जाती है फिर वो अंगडाई लेती है होसले माती है उस उसकी वो भांग का नसा उतरता है प्रमात्मा कहते हैं कबीर यह माया अठपटी यह तर्गुन मही माया और सब गठाण अडी किस किस नह समझाओं या तकुवा भांग भुडी तो यह भांग का नसा यहां एंटिवाटिक और सदी यहां खिलाई जाती है प्रमात्मा के मही मा की इस से यह भांग उतर है फिर यह प्रमात्मा की तरफ अपने आप सरकन लग जाता है जैसे बालक चलता जिरे जिरे और ज्यादा सफसंग सुनने के बाद फिर यह बच्चा मैचोर हो जाता है फिर अप पर दोड़ लगाता है तो पर्तम जीती अबार तर्ती अबार जो बच्चे आते हैं सफसंग सुनते हैं वो तो ऐसे आते हैं जैसे कोई ठाला आता आगे बालक हो आगरे छोटे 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 कुछ लेया चाल चाल सत्सिंग सुनागे आजा आजा लेए उसना बला का फिर आजा गाड़ी जा है बैठ ले लेए दाग पै दाग रे या दो दिन की गुजरान जर्ट में जड़ें बिरानी आग रे होई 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 कुबद कांचली चड़री चट पै तू होरा मनस्ते नाग रे और सुजर नहीं सजन सुखसागर बिना प्रेम बैराग रे हर सुम्रे सो हन्स कहावे और ये कमी कुड़ी काग रे भौराना भर में इस विसके बन में सल बेगम पुर बाग रे अब हर सुम्रे सोहंस कहावे पहले कोई चोड़ी करता था चोड़ कहलाता था अब चोड़ी छोड़ी करने लग जा तो आज भगत जी कहते हैं इसको कोई डाक के मारता था डाकू कहलाता था और साधना कोई बुराइत चाग जी भगत जी कहलाता है तो हर सुम्रे सो हन्स कहावाए ये कामी क्रोजी कागरे और भोरा ना भरमे विसके बन में चल वेगंपुर वागरे सबद सेन सत्गुरू की पिछाणी और पाया अटल सुहागरे सबद सेन सेन माने संकेत है जैसे किसी विश्य सापत्ती में आप है और वहाँ आपका साथी आ जाता है उसको इसारा करते है कि आँखों से इसारा करते है जो ऐसे दरासा इसको सैन बोलते है इसको संकेत बोलते है यानि ज़्यादा कहने की वज़ाए संकेत ही समझो अब क्या कहना चारे हैं कि जो पुन्यात्मा हैं पिछले जनम के संसकारी हां से हैं वो तो ये वितार सुनते ही तुरंद फड़क के जाग जाते हैं जैसे को गैरी निन से जाग आउठका है और एकदम सुपना सा टूटा है और जो पिछले संसकार जिसके अच्छे हैं नहीं उस विक्ति के सत्संग के वतनों का असर देर से होता है बहुत देर से होता है दो परकार से मानौ स्रीर प्राप्त होता है एक तो उन पुन्यात्माओं को मानौ स्रीर प्राप्त होता है जो पिछले जनम में भी मानौ थे और कोई बगती सत्स कोई साधना उसने किसी संत के साथ लगके कोई सत्साधना की है उसके अनुसार उसके परतिफल में उसको लग मिलते हुए आ रहे हैं यानि पिछले पुनों के आधार से मानों स्रीर कंटीन्यूज इनको मिलते आ रहे हैं कंटीन्यूज लगातार तो उनके जल्दी असर होता है वो सैन समझ जाते हैं संकेत समझ जाते हैं एक के चोट सिधारिया जिन मिलन दाचा एक के चोट सिधारिया एक के चोट से वो सिधी हो जाते हैं समझ जाते हैं जिनको परमात्मा से मिलने की इच्छा है चाहा है उमंग है दो प्रकार से मानुस स्रीर प्राफ्ट होता है एक तो वो पुन्यात्मा जो पिछले संस्कार पुन्य संस्कारों से लगातार मनुस जीवन प्राफ्ट करते ही आ रहे है और दूसरा ऐसा होता है विद्धान है प्रभू का कबीर परमात्मा ने विद्धान बनाके सकाल को दे दिया के 84 लाख योनियों के सरीरों में कस्ट भोगने के उपरां एक टरन्वाइज मानो सरीर अवस्य जीव को दे दिया जाएगा और दूसरा इस काल की एक विवस्था भी है मजबूरी होगी कि परमात्मा ने इसको इसके अपरहद का दंड दिया कि एक लाख मानो सरी धारी प्राणी तो नित आहर करेगा और सवा लाख उत्पन करेगा अब कुछ बोली आत्मा ये कहती हैं कि कबीर वगवान तो परमत्ता हैं दयालू हैं उन्हों ने इसको सराप क्यों दे दिया ये सराप समझो चाए हमारे लिए एक उपहार समझो यदि परमात्मा इसको ये सराप ना देता तो एक लाख मानो सरी धारी प्राणी खावगा तो ये मनुस जीवन कभी नी देता अपने को इसको पता है कि मन उस जीवन में ये परमात्मा को पैचान लेगा और उसके बाद भी कितना खाड़ा कर रख्या हमारे जी ने इसने निरे नकली संद वेजिका जुठी कानी कथा हमारे हर्दय में पेश करवा दी परमात्मा से कोसु दूर करवा दिया ईवत्या गाहट गाल रख्ये अभी कोई कसर नहीं छोट रखी इसने हमें मूर्थ बनाने में वो दो परमात्मा आथे अपने पैरी आत्मावों को क्योंकि हमारे पिता वही है और अपने को कहते हैं नहीं होता दुनिया मरह बतेरी पर अपने का दुख हो से दुनिया बेसे एक मरों पर अपना मरा जब उसका दर्दोया करें तो हम अमारे पता कबीर जी है और उस कबीर जी को हमारा दुख है इनके कोई दुख ना है ना इस काल का आसुआंदे ना बिर माविशनों महिश का आसुआंदे हमारे कबीर भगवान का आसुआते है क्योंकि हम उसकी आत्मा है अब जैसे कोई किसे की बेटी दुखी हुआ है पता लगा है माज पता ने उन से जुड़ी हुई अंस है वो या बेटा कहीं कष्ट में है तो मावाथ ने नीद नी आवे सारी रात उनका बेटे नी लगी रहती है वो रोटे रहती है तो ऐसे ही हम प्रमात्मा कबीर जी की संतान है चे अजगदा बना रहा रहा है स्कालना हमें चे अजगदी बना रहा है चे कुटा चे सूर और चे राज़ा बना रहा है चे मादेव बना रहा है चाहिए बर्माविश्णू में इस बना रखा है हम उसक्रम कभीर प्रवात्मा की आत्मा है एक समय काग भुसंड और गरुड जी का आपस में समवाद हुआ गरुड जी ने पूछा काग भुसंड जी से केहे देवता आपके पास मैं आता हूँ मुझे परम सांतीशी मिलती है और आपके चेरे की रौनक आपके स्रीर का जो तेज है इतना अच्छा है मैं देखता ही रह जाता हूँ यो कैसे दाव लगया तिरह मैं पूछना चाहता हूँ कि आपके उपर कैसे करपा हुई प्रमात्मा की जो आपको ऐसी साधना भगती मिली जिससे आप कितने जो है न देवपद को प्राफ्ट की हुए हो कितने अच्छे लग रहे हो अब गरुड़ जी बता रहे है गरुड़ जी को काग भुसंड़ जी बता रहे है क्या बताते हैं कि एक बार मैं एक बार मुझे मानुस जीवन प्राफ्ट था मेरे माता पिता थे भाई बेहन थे अचानक एक दुर्भिक्स गिरा अकाल गिर गया वर्सा नहीं हुई और इतना बैंकर अकाल गिर गया कि इनसान को इनसान खाने लग गया पत्ते पत्ते तोड कर खा लिए गास फूस भी नहीं बता मेरे माता पिता भी तरफते हुए भूख के मारे स्थरी छोड़ गे मैं बीस वरस की आयू थी मेरी मैं जवान था भूख प्यास को सेन कर गया मेरे माता पिता वरद थे वीक थे कमजोर थे बाही बेहन चोटे थे वो भी मेरी आँखों के सामने दम तोड़िये भूख के कारणे तो एक दम मैं वहाँ से चलके अवंत का नगरी में पहुँच गया है वहाँ अकाल नहीं था वहाँ अन पेट बर खाया और मन में ऐसी गरना होगी संसारते हैं कि कल मेरे माता पिता का बरा पुरा परिवार था आज ये कैसे विनास हो गया किये जीवन है संसार का तो काग बुशन जी बता रहे हैं कि पहले मेरे असंखों मन उस जनम हो लिये थे मने कभी बगती नहीं की थी और इस कारण से मैंने रोटी के आहर के लिए अपने गुजारे के लिए एक आवाज सुनाई जी एक मंदिर में एक पंड़ जी कथा करे था शिव जी के मंदिर में मैं वहां चला गया सभी सरोता उठकर चले गए मैं वही बैठा रहा ब्रामन बड़ा द्यालू था उसने कहा बेटा कौन है आप कहां से आए हो क्या आपका यहां घर नहीं है फिर कागबुसंड कहता है गरुड़ जी मैंने सब कहनी उस ब्रामन के सामने अपनी आत्म कथा बताई वो ब्रामन भी रोने लग गया आँखों में आशू आगे कहा बेटा इस अंसार में ऐसा ही है बगती बिना गुजारा नहीं है कहता है कि छै महीने तक वो महापुरुस अपने मुझे अपने वहां रख है और सारा मेरा गुजारा दे रहाँ पैसे रोटी टू का सारा मुझे करवा रहा और न्यों के वेटा नाम ले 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 बगती कर ले पर मेरा जू नहीं रहे गए मेरी इच्छाए नाम बने तुलसी पिछले पाप ते हरी तरता ना भावे और जैसे जवर के बेगते हैं भाई भूख बिदा हो जावे जैसे किसी को जवर आ जाता है मुलेरिया हो गया और उसको फिर मैंतर रोटी स्वादिष्ट लगती है ना सेव संत्रे ना कजू किसमें से उसको वो कडवी लगती है कती, कडवी, कुनीन की तरह, नीम की तरह अब ने तो रोटी कडवी ना वो मनुखादा कडवी अब उस बुखार ने उसके सरीर की वस्था ऐसी बदल दी कि वो स्वादिष्ट वस्थू भी उसको कडवी लग रही है अब उसका इलाज क्या है कि वो मिठी लगे अब उसके लिए कडवी ही दवाई, यानी कुनीन खलानी पड़ेगी चाहे वो राजी रहे, रूची कर खावे, चाहे रूची से खावे तो वो जबरदस्ती वो कुनीन की फांकी मरवानी पड़े और फिर धीरे धीरे बुखार उतर जाता है फिर वही जो कडवी लगती थी वो रोटिया वो स्वादिष्ट लगने लग जाती है और एक सकी थी ऐसे आ जाती है कि लुखी सुखी रोटिवी इतना स्वर्स्ट हो जाता है वो लुखी सुखी रोटिवी बिनेर सबजी के खाए जाज़े जोर की वुह लग रही हो यानि सुखे से ना खाई होता है तो कहने का भाव यह है कि जैसे जिसके जितने पाफ अधिक है उस प्राणी को यह राम नाम की मनुखा दाख यह अमरत आहार एह स्वादिष्ट लगता है उसने तरागनी चाहिए हैं कम्पीटिशनाली कैफिल में गाने सुनने चाहिए हैं जमात तनक तनक 36 वाज़े बाज़े अब उसने वो तो अच्छी लगें लेकिन राम नाम की अकथा कुनीन से भी कड़वी लगती है उसका इलाज क्या है कि उसको भी अच्छी लगे यह स्वादिष्ट वस्तू स्वादिष्ट लगे उसका एक ही ट्रीटमेंट है कि उसने सत्संग सुनने चाहिए चाहे उसको कड़वी लगें चाहिए अच्छे लगें जैसे कुनीन खानी होती है ना वो फाके मारने पड़ते हैं जब बेस्थक कड़वी लगें तो उसी से वो फिर सवस्त होगा तो प्रमात्मा की कथा दोनों काम करती है एंटी वाइटिक की भी और आहार का भी तो काग मुशंड कहता है कि छ्षै मैंने मैंने गुस की पंड़जी की संगत करी पर मन मन ही आया नाम ले लिए ना मैं नाट्या और जाओं कहां टूक मिले नहीं किता है तोड़ी बहुत सफाई करो मंदर की और अपना अब कथा करते रहे मैं बैठा रहूं वो कथा कर जाँ लसरोता सुन के चले जा मैं परसाद बाट जाँ लेकिन परमात्मा ने बताया है कि ऐसे ही दीरे दीरे वो कुनीन ट्रीटमेंट लंबा चले जा छे मेंने के बाद उसके मनमाईक नाम ले जू थोड़ा सा नरम हुआ आखों में पानी आया नितन्यों कहता है मेरे सारे भाईबान भी मरगे वरिया क्या मासूनी आई यानि दिल इतना कट्र हो गया अंदर इतना रोस पैदा हो गया बगवान के परती क्या का बगवान है यूजब सारा कुन बामार जिया यानि इस तरह की भाईबान है मेरे अंदर आई और फिर वो छे महिने प्रेजना चेतावनी सुनके पिर नाम ले लिया अब दे काल का जाल है पहले तो पराणी नाम लेकर आजिनी और कोई संत मिल जाओ है डंका फिर इसमें कुछ दिनों के बाद फिर अभी मान का एक और अंकुर फूट जाओ है अब क्या हुआ कि कुछ दिन के बाद का बशन बता रहा है कि मैंने वो कथा जो गुरू जी सुनाया करते हैं वह सारी याद कर ली गुरू जी बुड़े होगे उनके आवाद में भी कसक ना रही और मैं युवा था 21 साल का हो गया और मैंने वो कथा सुनानी शुरू कर दी इन अबसेंस ओफ गुरू जी गुरू जी अपने घर चले जाते पाथ से सुरता आ जाते बैठ जाते तो मैं कथा करन लाग जाता अब सुरता हों को मेरी सुरिली आवाज और ज्यादा पसंद आने लगी मुझे कहने लगे के तो आप तो गुरू जी शी भी अथी कथा सुनाते हो वो हो आप तो महराज जी गुरू जी शी भी बहुत अच्छी आपकी आवाज है तो वो इंजेक्शन मेरा लागे पंप मार दिया मैं फूल लिया बहुत अन्या च्टी आपकी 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 मेरा बादा बाया बस्का है झाल झाल